तो आप उस चीज़ पे फोकस करो जो आपको मिल सकती है और जो आपको आती है जिसमें आप स्ट्रांग हो, ठीक है। तो इसमें क्या है कि अगर आपने फिजिक्स केमिस्ट्री बायो से अपनी ट्वेल्थ कर रखी है, ठीक है, तो आप इसमें जा सकते हो। अगर आपका मेडिकल की फील्ड में थोड़ा सा भी इंटरेस्ट है, देखिए एक ये सेवा भाव का कार्यक्रम है और अफरा तफरी नहीं है। अब मान लो दरोगा जी बन भी गए, अब वो ज़माने गए जब आसपास से आप जो है ना कहीं नाके पर खड़े हो जाओगे पैसे वसूल लेगे, वो टाइम नहीं रहा। सबके पास मोबाइल है, एक वीडियो बनेगा, आपकी नौकरी हमेशा के लिए जाएगी, ठीक है। तो ज़माना ऐसा है कि आपको इज्जत से ही पैसा कमाना पड़ेगा। दो नंबर वाले पैसे कम हो गए, ठीक है। अब बड़े बड़े आदमी करते हैं, जैसे कि पॉलिटिक्स वाले, इलेक्ट्रल बॉन्ड का आपने सुना होगा, सीधे हज़ारों करोड़। पॉलिटिकल वाले जो होते हैं वही बस पैसा कमा पाते हैं, नौकरी वाले तो आप भूल जाओ कि आप ऊपरी इनकम कर लोगे। तो सीधी सच्ची जो नौकरी है ये आपको होने वाली है। अच्छी नौकरी आप इसमें कम कर सकते हो। क्लास बी की जॉब है, पचास हज़ार रुपये आपको सैलरी मिलेगी, शांति से आप नौकरी करो, ठीक है। अब इसमें जाने के लिए क्या अपॉर्चुनिटी है, किस तरह से जाते हैं, उसके बारे में थोड़ा सा बता देते हैं। और जिन्होंने ऑलरेडी जो है ना बी एस सी नर्सिंग वगैरह कर रखा है, जी एन एम वगैरह कर रखा है, तो वो ऑलरेडी इसमें फॉर्म भर सकते हैं। और जिन्होंने नहीं किया है, जो करियर के एडवाइस के तौर पर देख रहे हैं, आप चीज़ें जान लो कि क्या क्या अगर आप फॉर्म भरोगे फ्यूचर में बी एस सी नर्सिंग करोगे तो आगे आपका किस तरह का प्रोसेस रहेगा। तो देखो ये वैकेंसी देखो अभी जारी की गई है, आप यहाँ से डायरेक्ट recruitment है, आप यहाँ से चेकआउट कर सकते हो। आगे बढ़ते हैं, चीज़ों को आपको बताते हैं, ठीक है। ये सीधी भर्ती है और आपकी एक परीक्षा के आधार पर आपको भर्ती किया जाएगा। आगे बढ़ने की श्रृंखला में एक एक चीज़ जो है ना, ये आपकी वेबसाइट है जो राम मनोहर लोहिया कॉलेज है, उसके में आपको जो ना स्टाफ नर्स की ये वैकेंसी है। इस वेबसाइट पर जाकर आप अपना फॉर्म वही भर सकते हो। और आगे देख लेते हैं, और ये मेल दे रखा है और मेल के साथ साथ एक कॉन्टैक्ट नंबर भी आपको दे रखा है। अगर आपको कुछ समस्या आती है तो आप इस पर जो ना फ़ोन कर सकते हो, आप समस्या का समाधान पा सकते हो। और ये आपका हॉस्पिटल का है, Ram Manohar Lohia institute of medical sciences, ठीक है, विभूति खंड, गोमती नगर, लखनऊ, उत्तर प्रदेश। तो ये लखनऊ में जो है ना राम मनोहर लोहिया में आपकी ये भर्ती होने वाली है, ठीक है। अभी आप स्टाफ नर्स बनोगे तो आप यहाँ पर जाकर आपको काम करना पड़ेगा। अब देखो भर्ती करीब 600 के आसपास एक अच्छी भर्ती है, उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। आप यहाँ से देख सकते हो कि नोटिफिकेशन का नंबर आप यहाँ से चेकआउट कर लो, ये नोटिफिकेशन का नंबर है। nursing officer के पद पर आप जो है ना इसमें तैनात होने वाले हो। आगे बढ़ने की श्रृंखला में धीरे धीरे करके चीज़ों को देख लेते हैं, जो ज़रूरी है उनके चीज़ों के बारे में हम डिस्कस करेंगे। वैकेंसी आप यहाँ से देख लो कि वैकेंसी कितनी है। आप टोटल यहाँ से देखो, टोटल वैकेंसी है छः छः पाँच, मतलब कि छः सौ पैंसठ। तो छः सौ प्लस के आसपास वैकेंसी है सिर्फ एक इंस्टीट्यूट में, राम मनोहर लोहिया। ऐसे इंडिया में न जाने कितने इंस्टीट्यूट और कितनी ही भर्तियाँ आती रहती हैं, ठीक है। आप एम्स वगैरह में भी जा सकते हो, जो भारत के नामचीन संस्थान है, स्टाफ नर्स के पद पर आप भर्ती हो सकते हो। बेहतरीन सैलरी, बढ़िया आरामदायक काम रहता है, सेवा भी करने का मौका मिलता है आपको, ठीक है। कैटेगरी वाइज भी आप देख सकते हो कि हर लोगों के लिए इसमें वैकेंसी निर्धारित है। पे लेवल सेवन का वेतन है आपको, इसका मतलब करीब पैंतालीस से पचास हज़ार रुपये प्रति महीने की आपकी नौकरी होने वाली है। तो आप देखो नंबर ऑफ़ वैकेंसीज भी आपकी अच्छी है और ये हर डिपार्टमेंट में आती है। देखिए नर्सेज और हॉस्पिटल और इन सब की मांग तो धीरे धीरे बढ़नी है, क्योंकि बीमारियाँ धीरे धीरे बढ़ रही हैं। बीमारियाँ बढ़ेंगी तो हॉस्पिटल बढ़ेंगे, हॉस्पिटल बढ़ेंगे तो स्टाफ नर्स की ज़रूरत पड़ने ही वाली है, nursing officer की ज़रूरत पड़ने ही वाली है। तो आपकी भी ज़रूरत, आपकी वैकेंसी दिन दूनी रात चौगुनी बढ़नी है, ठीक है। आगे देखते हैं, आरक्षण भी आपको जो है ना इसमें मिलने वाला है और आप यहाँ से देख सकते हो कि आपकी सैलरी जो है ना, ये जो आपका मूल वेतन आप बेसिक पे देख सकते हो चवालीस हज़ार नौ सौ रुपये है। अब इसके अलावा अलाउंस वगैरह जोड़ोगे तो आपकी सैलरी पचास हज़ार से काफ़ी ज़्यादा ही हो जाएगी, तो सैलरी आपकी अच्छी है। अब एजुकेशन देख लेते हैं, अगर आप फ्यूचर में बनना चाहो तो किस तरह से बन सकते हो, क्या आपको करना होगा। तो सबसे पहले आपको बायो से ट्वेल्थ करना होगा, उसके बाद आप जो है ना इसमें बीएससी नर्सिंग आप कर सकते हो, ठीक है। बीएससी नर्सिंग करने के बाद आपको, आप ये देखिए बीएससी नर्सिंग आपने कर ली, ठीक है। फिर उसके बाद या बीएससी नर्सिंग कर लो या बीएससी ऑनर्स नर्सिंग भी, ऑनर्स भी कर सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं। फिर आपको जो इंडियन नर्सिंग काउंसिल है उससे रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा और रजिस्टर करने के बाद अगर आप इंडियन नेशनल काउंसिल से नहीं करते हो तो आप स्टेट की जो होती है, आप यहाँ से ये भी देख सकते हो, कलर थोड़ा सा बदलते हैं, कलर मज़ा नहीं आ रहा। आपकी जो स्टेट या इंडियन है, राज्य की जो नेशनल काउंसिल है उससे करा लो या फिर जो इंडिया वाली है उससे करा लो, आपका कहीं से रजिस्ट्रेशन जो है ना आपको अनिवार्य है। और रजिस्ट्रेशन के साथ साथ में आपके पास में बीएससी नर्सिंग हो, ठीक है, बस आप इसमें फॉर्म भर सकते हो, कोई दिक्कत की बात इसमें नहीं है, ठीक है। और अगर आपने जीएनएम वगैरह, पहले जीएनएम वगैरह लोग करते थे, तो अगर आपने वो कर रखा है तो आपके पास में दो साल का एक्सपीरियंस की रिक्वायरमेंट रहेगी। वहीं अगर आपने बीएससी नर्सिंग कर रखा है तो आपको कोई एक्सपीरियंस की रिक्वायरमेंट नहीं है, ठीक है। बीएससी नर्सिंग कर रखे हो और रजिस्ट्रेशन है आपका तो आप डायरेक्ट इसमें फॉर्म भर दो, या आपने जिप जिसे आप जीएनएम करते हो, डिप्लोमा कर रखा है, दो साल का एक्सपीरियंस है तो आप इसमें फॉर्म भर सकते हो। लेकिन दो साल का एक्सपीरियंस के साथ में एक चीज़ और यहाँ से बता देता हूँ कि जो जीएनएम वालों को एक्सपीरियंस मांगा गया है, तो जो जीएनएम वालों का एक्सपीरियंस मांगा गया, आप यहाँ से देख सकते हो कि आपके पास में 50 बेडेड हॉस्पिटल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, ठीक है। तो कुल मिला के बात ये हुई कि आपके पास में बीएससी नर्सिंग है तो आप इसमें फॉर्म भरो, ठीक है। तो बीएससी नर्सिंग आपको करना पड़ेगा, ट्वेल्थ पीसीबी से अगर आप पास हो तो आप डायरेक्ट जो है ना एडमिशन वगैरह ले सकते हो, जो आपके नज़दीकी कॉलेज वगैरह है वहाँ से एडमिशन लो और आप अपनी डिग्री करो और बेहतरीन नौकरी के लिए फिर आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। इसके अलावा मैं आपको एक अपॉर्चुनिटी और बता देता हूँ कि आप जो है ना एमएनएस की और जॉब आती है, M N S, M N S का पूरा नाम होता है मिलिट्री नर्सिंग सर्विसेज। तो जो बच्चों ने जिन्होंने बीएससी नर्सिंग वगैरह कर रखी है तो उनके लिए भर्तियां आती रहती हैं, आप इसमें अपना फॉर्म वगैरह भर सकते हो, बेहतरीन इसमें भी आपको करियर मिल जाएगा, अच्छी तनख्वाह की आपकी नौकरी इसमें होने वाली है, ठीक है। तो ये बात हो गई, आप एमएनएस वगैरह के लिए भी अप्लाई कर सकते हो। आयु सीमा की बात करें तो देखो आयु सीमा कई नौकरियों में आपने देखा होगा कि 18 से 30 साल, 28 साल ऐसा है, लेकिन इन भर्तियों में क्या आप यहाँ से देख सकते हो कि 18 से 40 साल, ठीक है। तो 18 से 40 साल तक की जो लोग इसमें फॉर्म भर सकते हैं और रिजर्व कैटेगरी में आते हो तो उसके लिए अलग से और छूट है, मतलब एज का भी उतना बाउंडिंग नहीं है, ठीक है। एजुकेशन आपने एक डिग्री ही तो की है, डिग्री कितने लोग करके नहीं घूमते हैं, ठीक है।
बीटेक वीटेक करके मारे घूम रहे हैं। तो आपने बीएससी नर्सिंग की है सीधी सच्ची, और आपने जो है ना थोड़ा बहुत देखिए, और एक चीज़ और बता दूँ, आपने बीएससी नर्सिंग करके आप बैठ ना जाइए, आप जो है ना कि आप बैठ गए, फिर जब भर्ती आएगी ऐसा अगली साल आएगी छः महीने, आपको एक्सपीरियंस लेना है, आपके जो नज़दीकी हॉस्पिटल वगैरह अच्छा आप वहाँ एक्सपीरियंस लो, क्योंकि कई भर्तियाँ ऐसी आती हैं जहाँ पर एक्सपीरियंस मांग लेते हैं कि आपको दो साल का एक साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए बीएससी नर्सिंग के बाद में, तो आपको और अच्छे ग्रेड की नौकरी मिल जाएगी। तो आप जैसे आपने डिग्री ली, आप तुरंत जो है ना कहीं ज्वाइन कीजिए ताकि आपको थोड़ा एक्सपीरियंस भी मिले, एक्सपोजर बहुत अच्छा, आपको फील्ड में जाके एक्सपोजर होना बहुत ज़रूरी है। एक्सपीरियंस के बाद आपको जैसे ही वैकेंसी वगैरह आती है, recruitment आता है, आप अप्लाई करके आप अपना जो है ना करियर वगैरह बना सकते हो, ठीक है। तो ये बेहतरीन आपके लिए नौकरी हो सकती है और इसमें हम बहुत ज़्यादा डिटेल में इसमें जाएंगे नहीं। फॉर्म फीस अगर आप देखना चाहो तो आप यहाँ से देख सकते हो कि वही करीब ग्यारह सौ अस्सी मतलब बारह सौ रुपये के आसपास, रिजर्व कैटेगरी के लिए टोटल सात सौ रुपये लगेगा। और इसमें हम डिटेल में एग्जाम पैटर्न वगैरह इसमें डिस्कस हम नहीं करेंगे। और एग्जाम पैटर्न की बात बताऊं, जो आप बीएससी नर्सिंग पढ़ोगे वही चीज़ें इसमें एग्जाम में भी पूछी जाने वाली हैं। अगर आपको रिक्वायरमेंट है कि आपको हम सिलेक्शन प्रोसीजर भी डिटेल में डिस्कस करें तो आप जो है ना हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा, ताकि हम अच्छे से आपको डिस्कस करके बता देंगे। तो फिलहाल इस छोटे से वीडियो में इतना ही रखना चाहेंगे। हम आपसे मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम। खींचो राजा बेटा खींचो।